Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात करेंगे Infusion Set या फिर हम इसे IV Set भी बोल सकते हैं। तो इसके पार्ट्स के बारे में बात करेंगे कि किस पार्ट को क्या बोला जाता है, यानी कि उनका एक प्रॉपर नेम होता है और किस पार्ट को किस नाम से बुलाया जाता है या फिर हर एक पार्ट का क्या नाम होता है, ठीक है। तो जब भी आप क्लिनिकल के लिए जाएंगे तो आपको इस तरह का एक सेट दिखेगा, इसे हम IV Set बोलते हैं, ठीक है। जो फ्लूइड हम पेशेंट्स को देते हैं जिसे, ठीक है, जिस फ्लूइड के द्वारा मेडिसिन पेशेंट को दी जाती है, ठीक है, या फिर आप ग्लूकोज बोलते हैं जिसे, ठीक है, वो हम पेशेंट को देते हैं। तो इस IV Set के द्वारा ही वो फ्लूइड जो है पेशेंट की बॉडी में जाता है, तो इसी, इसे हम IV Set बोलते हैं। तो इसके जो पार्ट्स हैं हम उनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नीडल्स के बारे में, ठीक है। ये आपको सबसे पहले क्या है, सबसे नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको नीडल दिखेगी ग्रीन कलर में। सबसे पहले इसमें होता है नीडल, ठीक है। नीडल जो है वो कैप से कवर होती है। तो ये जो नीडल होती है बेसिकली इसका क्या काम होता है कि जब भी आप फ्लूइड देते हैं, जो बोतल होती है उसमें होल करने के लिए होता है ताकि जो है एयर जो है वो निकल सके। और उसके बाद आता है इसमें कनेक्टर, ठीक है, जो कि नीडल से जुड़ा होता है, यानी कि उसको कनेक्ट कर रहा है। और उसके बाद आता है इंजेक्शन साइट, ठीक है। उसके बाद जो एक आपको पाइप दिखेगी, लंबी सी पाइप है, ठीक है, राउंड जो है कि एक इकट्ठी की हुई पाइप है, इसे हम पीवीसी ट्यूब बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद बीच में आपको दिखेगा एक रोलर क्लैंप, ठीक है। रोलर क्लैंप क्या करता है, ये फ्लो को कंट्रोल करने के लिए है, यानी कि फ्लूइड का जो फ्लो है कम रखना है या फिर ज़्यादा रखना है तो उसको कंट्रोल करने के लिए होता है। उसके बाद आता है इसमें सोल्यूशन फिल्टर, ठीक है। और उसके बाद आता है ड्रिप चैम्बर। ड्रिप चैम्बर में क्या है, ड्रॉप ड्रॉप करके जो है वो फ्लूइड जो है वो पेशेंट की बॉडी में जाता है, तो यहाँ पर चैम्बर में जो है वो इकट्ठा होता रहता है। उसके बाद आता है इसमें एयर वेंट, ठीक है। उसके बाद आता है स्पिंक। तो ये होते हैं सारे पार्ट्स इसके Infusion Set के, IV Set के। तो आपको इन सभी के पार्ट्स पता होना चाहिए। आप जब भी क्लिनिकल के लिए आप जाएंगे तो वहाँ पर आपसे कोई भी आपसे क्वेश्चन कर सकता है, ठीक है। तो आपको इनके पार्ट्स हमेशा पते होना, पता होना चाहिए। तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। Thank you for watching.